C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 7, भिन्न, पृष्ठ 145। 7.1 भूमिका। सुभाष ने चौथी और पांचवीं कक्षा में भिन्नों यानी फ्रैक्शंस के बारे में पढ़ा था, परंतु वह इस बारे में बहुत विश्वस्त नहीं था और इसीलिए जब भी उसे अवसर मिलता वह भिन्नों का प्रयोग करने का प्रयत्न करता था। एक अवसर तब आया जब वह घर से अपना लंच लाना भूल गया। उसकी एक मित्र फरीदा ने उसे अपने साथ लंच करने के लिए आमंत्रित किया। उसके लंच बॉक्स में 5 पूरियां थीं, इसलिए सुभाष और फरीदा दोनों ने दो-दो पूरियां ले लीं। फिर फरीदा ने पांचवीं पूरी के दो बराबर भाग यानी आधे भाग किए और उनमें से एक आधा यानी वन हाफ भाग सुभाष को दे दिया और दूसरा आधा भाग स्वयं ले लिया। इस प्रकार सुभाष और फरीदा दोनों ने दो पूर्ण पूरियां और एक आधी पूरी ली। यहाँ चित्र में हमें साफ दिखाई दे रहा है कि दो पूरियां जमा आधी पूरी सुभाष और दो पूरियां जमा आधी पूरी फरीदा के पास है। आपको अपने दैनिक जीवन में किन परिस्थितियों में भिन्नों का सामना करना पड़ता है? सुभाष जानता था कि एक आधे यानी वन हाफ को एक बटा दो लिखा जाता है। पूरी खाते समय उसने अपनी आधी पूरी को पुनः दो बराबर भागों में बांट लिया और फरीदा से पूछा कि यह टुकड़ा पूर्ण पूरी का कौन सा भाग अथवा भिन्न है। आकृति 7.1, पृष्ठ 146। बिना कोई उत्तर दिए फरीदा ने भी अपनी आधी पूरी को दो बराबर भागों में बांट लिया और सुभाष के भागों के साथ रख दिया। उसने कहा कि इन चारों बराबर भागों से मिलकर एक पूर्ण यानी होल बनता है। आकृति 7.2। अतः प्रत्येक बराबर भाग एक पूर्ण पूरी का एक चौथाई वन फोर्थ है और ये चारों भाग मिलकर चार बटा चार या एक पूर्ण पूरी होगा। खाते समय उन्होंने यह चर्चा की कि वे भिन्नों के बारे में पहले क्या पढ़ चुके हैं। चार बराबर भागों में से तीन भाग तीन चौथाई दर्शाते हैं। इसी प्रकार जब हम एक पूर्ण को सात बराबर भागों में विभाजित यानी बांट कर उसमें से तीन भाग लें तो तीन बटा सात प्राप्त होता है। आकृति 7.3।
एक बटा आठ के लिए हम एक पूर्ण को आठ बराबर भागों में बांटते हैं और इनमें से एक भाग ले लेते हैं। आकृति सात दशमलव चार। फरीदा ने कहा कि हम पढ़ चुके हैं कि भिन्न वह संख्या है जो एक पूर्ण यानी होल का भाग निरूपित करती है। यह पूर्ण एक अकेली वस्तु हो सकती है अथवा वस्तुओं का एक समूह यानी ग्रुप भी हो सकता है। सुभाष ने देखा कि ये सभी भाग बराबर होने चाहिए। सात दशमलव दो, एक भिन्न। आइए उपरोक्त चर्चा पर पुनर्विचार करें। एक भिन्न का अर्थ है एक समूह का अथवा एक क्षेत्र यानी रीजन का एक भाग। पाँच बटा बारह एक भिन्न है। हम इसे पाँच बारह अंश यानी फाइव ट्वेल्थ पढ़ते हैं। बारह क्या दर्शाता है? यह बराबर भागों की वह संख्या है जिनमें एक पूर्ण को बांटा गया है। पाँच क्या दर्शाता है? यह बराबर भागों की वह संख्या है जो सभी बारह भागों में से लिए गए हैं। पृष्ठ एक सौ सैंतालीस। यहाँ पाँच अंश यानी न्यूमरेटर और बारह हर यानी डिनोमिनेटर कहलाता है। भिन्न तीन बटा सात का अंश बताइए। चार बटा पंद्रह का हर क्या है? ये खेल खेलिए। आप अपने मित्रों के साथ इस खेल को खेल सकते हैं। यहाँ दर्शाई हुई जाली या ग्रिड की कई प्रतियाँ लीजिए। कोई भिन्न, मान लीजिए आधा, पर विचार कीजिए। आप में से प्रत्येक विद्यार्थी ग्रिड का आधा भाग छायांकित करे। प्रतिबंध यह है कि आप में से किसी का भी छायांकित भाग समान नहीं होना चाहिए। प्रश्नावली सात दशमलव एक। एक, छायांकित भाग को निरूपित करने वाली भिन्न लिखिए। पृष्ठ एक सौ अड़तालीस। दो, दी हुई भिन्न के अनुसार भागों को छायांकित कीजिए। एक एक बटा छह, दो, एक बटा चार, तीन, एक बटा तीन, चार, तीन बटा चार, पाँच, चार बटा नौ। तीन, निम्न में यदि कोई गलती है तो पहचानिए। यह आधा है, यह एक चौथाई है, यह तीन चौथाई है। यहाँ तीन अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। चार, आठ घंटे एक दिन की कौन सी भिन्न है?
पाँच, चालीस मिनट एक घंटे की कौन सी भिन्न है? छह, आर्या, अभिमन्यु और विवेक एक साथ बांटकर खाना खाते हैं। आर्या दो सैंडविच लेकर आता है, एक सब्जी वाला और दूसरा जैम वाला। अन्य दो लड़के अपना खाना लाना भूल गए। आर्या अपने सैंडविचों को उन दोनों के साथ बांटकर खाने को तैयार हो जाता है ताकि प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक सैंडविच में से बराबर भाग मिले। ए, आर्या अपनी सैंडविचों को किस प्रकार बांटे कि प्रत्येक को बराबर भाग मिले? बी, प्रत्येक लड़के को एक सैंडविच का कौन सा भाग मिलेगा? सात, कंचन ड्रेसों यानी ड्रेसेस को रंगती है। उसे तीस ड्रेस रंगनी थीं। उसने अब तक बीस ड्रेस रंग ली हैं। उसने ड्रेसों की कितनी भिन्न रंग ली हैं? आठ, दो से बारह तक की प्राकृत संख्याएँ लिखिए। अभाज्य संख्याएँ इनकी कौन सी भिन्न हैं? नौ, एक सौ दो से एक सौ तेरह तक की प्राकृत संख्याएँ लिखिए। अभाज्य संख्याएँ इनकी कौन सी भिन्न हैं? पृष्ठ एक सौ उनचास। दस, इन वृत्तों की कौन सी भिन्नों में x है? ग्यारह, क्रिस्टिन अपने जन्मदिन पर एक सीडी प्लेयर प्राप्त करती है। वो तब से सीडी इकट्ठी करना प्रारंभ कर देती है। वो तीन सीडी खरीदती है और पाँच सीडी उपहार के रूप में प्राप्त करती है। उसके द्वारा खरीदी गई सीडी की संख्या कुल सीडी की संख्या की कौन सी भिन्न है? सात दशमलव तीन Sankhya Rekha पर भिन्न। आप एक Sankhya Rekha पर पूर्ण संख्याओं शून्य, एक, दो आदि को दर्शाना सीख चुके हैं। क्या आप भिन्नों को Sankhya Rekha पर दर्शा सकते हैं? आइए एक Sankhya Rekha खींचें। क्या हम इस पर आधे यानी एक बटा दो को दर्शा सकते हैं? हम जानते हैं कि एक बटा दो संख्या शून्य से बड़ी है और एक से छोटी है, इसलिए इसे शून्य से एक के बीच में स्थित होना चाहिए। चूँकि हमें एक बटा दो को दर्शाना है, इसलिए हम शून्य और एक के बीच की दूरी को दो बराबर भागों में विभाजित करते हैं और एक भाग को एक बटा दो से दर्शाते हैं, जैसा कि आकृति सात दशमलव पाँच में दिखाया गया है।
Sankhya Rekha पर एक बटा तीन यानी एक तिहाई को दर्शाने के लिए शून्य और एक के बीच की दूरी को कितने बराबर भागों में विभाजित करना चाहिए? हम शून्य और एक के बीच की दूरी को तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं और एक भाग को एक बटा तीन से दर्शाते हैं, जैसा कि आकृति सात दशमलव छह में दिखाया गया है। क्या हम इस Sankhya Rekha पर दो बटा तीन को दर्शा सकते हैं? दो बटा तीन का अर्थ है तीन बराबर भागों में से दो भाग, जैसा कि आकृति सात दशमलव सात में दिखाया गया है। पृष्ठ 150। इसी प्रकार आप शून्य बटा तीन और तीन बटा तीन Sankhya Rekha पर किस प्रकार दर्शाएँगे? शून्य बटा तीन बिंदु शून्य है और चूँकि तीन बटा तीन एक पूर्ण है, इसलिए इसे Sankhya Rekha पर बिंदु एक से दर्शाया जा सकता है, जैसा आकृति सात दशमलव सात में दिखाया है। अब यदि हमें एक Sankhya Rekha पर तीन बटा सात को दर्शाना है तो हम शून्य और एक के बीच की दूरी को कितने बराबर भागों में विभाजित करेंगे? यदि P भिन्न तीन बटा सात को दर्शाता है तो शून्य और P के बीच कुल कितने बराबर भाग हैं? शून्य बटा सात और सात बटा सात कहाँ स्थित होंगे? प्रयास कीजिए। एक, Sankhya Rekha पर तीन बटा पाँच को दर्शाइए। दो, Sankhya Rekha पर एक बटा दस, शून्य बटा दस, पाँच बटा दस और दस बटा दस को दर्शाइए। तीन, क्या आप शून्य और एक के बीच कोई अन्य भिन्न को दर्शा सकते हैं? ऐसी पाँच भिन्न और लिखिए जिन्हें आप दर्शा सकते हैं और उन्हें Sankhya Rekha पर दर्शाइए। चार, शून्य और एक के बीच में कितनी भिन्न स्थित हैं? सोचिए, चर्चा कीजिए और अपने उत्तर को लिखिए। सात दशमलव चार, उचित भिन्न। अब आप सीख चुके हैं कि भिन्नों को Sankhya Rekha पर किस प्रकार दर्शाया जाता है। अलग-अलग संख्या रेखाओं पर भिन्न तीन बटा चार, एक बटा दो, नौ बटा दस, शून्य बटा तीन, पाँच बटा आठ की स्थिति दर्शाइए। क्या इनमें से कोई भी भिन्न एक के दाईं ओर है? ये सभी भिन्न एक के बाईं ओर स्थित हैं, क्योंकि ये एक से छोटी हैं। वास्तव में अभी तक हमारे द्वारा पढ़ी गई भिन्न एक से छोटी ही हैं। ये उचित भिन्न हैं। जैसा कि फरीदा ने कहा है, अनुच्छेद सात दशमलव एक, उचित भिन्न वह संख्या है जो एक पूर्ण यानी होल के भाग को निरूपित करती है, इसमें हर यह बताता है कि पूर्ण को कितने बराबर भागों में विभाजित किया गया है तथा अंश यह दर्शाता है कि इसमें से कितने भाग चुने गए हैं। अतः एक उचित भिन्न में अंश सदैव हर से छोटा होता है। पृष्ठ एक सौ इक्यावन। प्रयास कीजिए। एक एक उचित भिन्न लिखिए। ए, जिसका अंश पाँच और हर सात है। बी, जिसका हर नौ है और अंश पाँच है। सी, जिसके अंश और हर का योग दस है। आप इस प्रकार की कितनी भिन्न लिख सकते हैं? डी, जिसका हर उसके अंश से चार अधिक है। कोई पाँच भिन्न बनाइए, आप और कितनी भिन्न बना सकते हैं? दो, एक भिन्न दी हुई है, इसे देखकर आप कैसे बता सकते हैं कि यह भिन्न ए एक से छोटी है, बी एक के बराबर है। तीन, संकेत बड़ा, छोटा या बराबर का प्रयोग करके रिक्त स्थानों को भरिए। ए एक बटा दो डैश एक, बी तीन बटा पाँच डैश एक, सी एक डैश सात बटा आठ, डी चार बटा चार डैश एक, ई शून्य बटा छः डैश एक, एफ दो हज़ार पाँच बटा दो हज़ार पाँच डैश एक। सात दशमलव पाँच विषम भिन्न और मिश्रित भिन्न संख्याएँ। अनघा, रवि, रेशमा और जॉन ने अपना खाना बांटकर खाया। अपने साथ वे पाँच सेब भी लाए थे। खाना खाने के बाद चारों मित्र सेब खाना चाहते थे। वे चारों आपस में इन पाँच सेबों को किस प्रकार बांट सकते हैं? अनघा ने कहा, आओ हम सभी एक पूरा सेब और पांचवें का एक चौथाई ले लें। रेशमा ने कहा, यह ठीक है, परंतु हम प्रत्येक सेब को चार भागों में बांट सकते हैं और प्रत्येक सेब का एक चौथाई ले सकते हैं। पृष्ठ एक सौ बावन। रवि ने कहा, बांटने की दोनों विधियों से प्रत्येक को बराबर भाग मिलेगा और वह है पाँच चतुर्थांश, क्वार्टर्स। चूँकि चार चतुर्थांशों से एक पूर्ण बनता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि हम में से प्रत्येक को एक पूर्ण और एक चतुर्थांश यानी चौथाई मिलता है। प्रत्येक भाग पाँच भाग चार है। क्या इसे पाँच भाग चार लिखते हैं? जॉन ने कहा, हाँ, इसे पाँच बटा चार भी लिखा जा सकता है। अनघा ने कहा, पाँच बटा चार में अंश हर से बड़ा है।
वे भिन्न जिनमें अंश हर से बड़ा होता है, विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस कहलाती हैं। इस प्रकार तीन बटा दो, बारह बटा सात, अठारह बटा पाँच प्रत्येक एक विषम भिन्न है। एक, हर सात वाली पाँच विषम भिन्न लिखिए। दो, अंश ग्यारह वाली पाँच विषम भिन्न लिखिए। रवि ने जॉन से पूछा, इस भाग को लिखने की अन्य विधि क्या है? क्या यह पाँच सेबों को अनघा द्वारा विभाजित करने की विधि से प्राप्त हो जाता है? यहाँ नीचे दो चित्र दिए गए हैं। यह एक है, एक। इनमें से प्रत्येक एक बटा चार है, यानी एक चौथाई। जॉन ने कहा, हाँ, वास्तव में यह अनघा की विधि से प्राप्त हो जाता है। उसकी विधि में प्रत्येक का भाग एक पूर्ण और एक चौथाई से मिलकर बना है। यह एक जमा एक चौथाई है, जिसे एक एक बटा चार भी लिखा जाता है। याद रखिए, एक एक बटा चार और पाँच बटा चार एक ही हैं। आकृति सात दशमलव आठ। याद कीजिए कि फरीदा ने कितनी पूरियाँ खाई थीं। उसने दो एक बटा दो यानी ढाई पूरियाँ खाई थीं। आकृति सात दशमलव नौ। यह एक है, यह दो एक बटा दो यानी ढाई है। पृष्ठ एक सौ तिरपन। दो एक बटा दो में कितने आधे भाग यानी हाफ्स छायांकित हैं? इसमें पाँच आधे भाग छायांकित हैं, इसलिए यह भिन्न पाँच बटा दो है। स्पष्ट है कि यह पाँच बटा चार नहीं है। क्या आप जानते हैं, टेनिस रैकेटों के हत्थे की माप प्रायः मिश्रित संख्याओं में होती हैं। उदाहरणार्थ, एक माप तीन सात बटा आठ इंच है और अन्य माप चार तीन बटा आठ इंच है। एक एक बटा चार और दो एक बटा दो जैसी भिन्न मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शंस कहलाती हैं। एक मिश्रित भिन्न में एक भाग पूर्ण होता है और एक भाग भिन्न होता है। आपको मिश्रित संख्याएँ कहां-कहां मिलती हैं? कुछ उदाहरण दीजिए। उदाहरण एक, निम्न को मिश्रित संख्याओं के रूप में व्यक्त कीजिए। ए सत्रह बटा चार, बी ग्यारह बटा तीन, सी सत्ताईस बटा पाँच, डी सात बटा तीन। हल ए सत्रह बटा चार। सत्रह को चार से भाग किया।
अर्थात चार पूर्ण और एक चौथाई यानी एक बटा चार अधिक या चार एक बटा चार। बी ग्यारह बटा तीन, ग्यारह को तीन से भाग दिया, अर्थात तीन पूर्ण और दो बटा तीन अधिक या तीन दो बटा तीन। वैकल्पिक रूप में ग्यारह बटा तीन बराबर नौ जमा दो बटा तीन बराबर नौ बटा तीन जमा दो बटा तीन बराबर तीन जमा दो बटा तीन बराबर तीन दो बटा तीन। सी और डी को उपरोक्त दोनों विधियों द्वारा करने का प्रयत्न कीजिए। इस प्रकार हम एक विषम भिन्न को एक मिश्रित संख्या के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। इसके लिए हम अंश को हर से भाग देकर भागफल और शेष फल प्राप्त करते हैं। फिर मिश्रित संख्या को भागफल शेष फल बटा भाजक के रूप में लिख लेते हैं। पृष्ठ एक सौ चौवन। उदाहरण दो। निम्नलिखित मिश्रित भिन्नों को विषम भिन्नों के रूप में व्यक्त कीजिए। ए दो तीन बटा चार, बी सात एक बटा नौ, सी पाँच तीन बटा सात। हल ए दो तीन बटा चार बराबर कोष्ठकों में दो गुणा चार जमा तीन बटा चार बराबर ग्यारह बटा चार। बी सात एक बटा नौ बराबर कोष्ठकों में सात गुणा नौ जमा एक बटा नौ बराबर चौसठ बटा नौ। सी पाँच तीन बटा सात बराबर कोष्ठकों में पाँच गुणा सात जमा तीन बटा सात बराबर अड़तीस बटा सात। इस प्रकार हम एक मिश्रित भिन्न को एक विषम भिन्न के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। इसके लिए हम पूर्ण को हर से गुणा करके गुणनफल में अंश को जोड़ते हैं। फिर विषम भिन्न कोष्ठकों में पूर्ण गुणा हर जमा अंश बटा हर होगा। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.